आपने एक बजबुत सरकार बनाई और मैं कहता हूँ 2014 में और 2019 में आपने एक सरकार फॉर्म की तो मोदी में रिफॉर्म करने की हिम्मत आई आपने ऐसी सरकार फॉर्म की कि मोदी को रिफॉर्म की हिम्मत आई और जब मोदी ने एक के बाद एक रिफॉर्म किये तो मेरे बुरेक्रसी के लोग मेरे लाखो हाथ पैर जो हिंदुस्तान के कौने कौने में सरकार के हिस्से के रूपे काम कर रहे हैं उन्होंने विरोक्रसी ने ट्रांसफॉर्म करने के लिए पर्फॉर्म करने की जिम्मावारी बख्भी निभाई और उन्होंने पर्फॉर्म करके दिखाया और जनता जनारदन जुल गई तो व तो ट्राम्स ट्रांक्फॉर्म होता भी नजर आ रहा है और इसलिए रिफॉर्म पर्फॉर्म ट्रांक्फॉर्म ये कालखन अब भारत के भविश्च को गड़ रहा है और हमारी सोच देश की उस ताकतों को बढ़ावा देने पर है जो आने वाले एक हजार साल की नीव को सकील की जरूत है हमने अलक सकील मिलिष्ट्री बनाई भारत की आवश्यक्ताओं को तो पूरी करेगी दुनिया की आवश्यक्ताओं को पूरू भंधे आप समझ पाएंगे हमने जलशक्ति मन्त्राले बनाया यह जलशक्ति मंत्राले हमारा हमारे देश के एक-एक देश्वाज्यों को पीने का शुद्ध पानी पहुचे पर यह वन की रख्षा के लिए पानी के प्रती संभेदन सिल व्यवस्ताय विच्षित हो उस पर हम बल्द रहे हैं हमारे देश में कोरोना के बाद दुनिया देख रही है होलिस्टिक हेल्थ कैर यह समय की मांग है हमने अलग आयूश मंत्रावे बनाया और योग और आयूश आज दुनिया में अपना पर्चम लहरा रहे हैं हमने दु तो फिर दुनिया कैसे स्विकार करेगी लेकिन जब मंत्रालय बना तो दुनिया को भी उसका मुल्य समझ ने आया मत्से पालन हमारा इतना बड़ा समुद्री तट हमारे कोटी कोटी मच्वारे भाई वहन उनका कल्यान भी हमारे दिलों में है और इसलिए हमने अलग से मत्स पालन को लेकर करके अलग मंत्रालही की रतनागी ताकि समाज के जिस वरक के लोग पीषे रह गए उनको हम साथ देश में सरकारी अर्थववस्था की हिस्से होते हैं लेकिन समाँच के अर्थ व्यवस्था का एक बड़ा हिसा है कॉर्परेटिव मूं में को उसको बल्देने के लिए उसको आधीन लाने के लिए और देश के कौने कौने में लोग तांत्र की सबसे बड़ी काई को मजबूत परका देख लिए हमने अलग को प्रेटिम मंत्राला भी बनाया और वो हमारी सहकारी संस्ताइं उसका जाल बिछा रहा है तक गरीब से गरीब की वहां सुनवाई हो उसकी आवश्यक्ताओं की पूर्त योगदान में एक छोटी काई का हिस्सा बन करके उसमें वह योगदान दे रखें हमने सहकार से समर्दिकार रास्त अपनाया है कि मेरे प्यारे परिवार्जनों कि जब हम लोग 14 में आये थे तो हम कि वैश्विकार्थ ववस्ता में दस्वे नंबर पर जो और आज एक सो चालीश करीड करोर देश्वाच्यों का पुरसार्थ रंग लाया है कि हम विश्व की अर्थ ववस्ता में पांचवे नंबर पर पहुंच चुके हैं और यह ऐसे ही नहीं हुआ है जो एक ब्रस्ताचार का राक्षस देश को दबोचे हुए थे लाखो करोड के गोटाले अर्थ ववस्ता को डावा डोल कर रहे थे गवर्नांस फ्रेजाईल फाईल में देश की पहचान होने लगी थी लिकेजिस को हमने बंद किया मजबूरत आर्थ ववस्ता बनाई हमने गरीब करना के लिए जादा से जादा धन खर्चने का प्रयास किया और आज मैं देश वास्यों को बताना चाहता हूं कि जब देश आर्थिक्रुप से सम्रिद्ध होता है तो सिर्फ तीजोरी नहीं परती है कि देश का सामर्थ बढ़ता है